नमस्कार दोस्तों, क्रियो पारामेट्रिक के नए लेक्शन में आपका स्वागत है आज हम लोग एक नया कमांड सीखेंगे, चलिए देखते हैं डामेंसेंस को हम बाइडिफोल्ट रहने देते हैं आज का मेरा कमांड रहेगा, डिवॉल्व कमांड चलिए इसपे हम क्लिक करते हैं सबसे पहले हम प्लेस्मेंट पर जाते हैं sketch को define करेंगे sketch plane define कर लिए हम लोगे उसके बाद ये जो हमेरा sketch view पर क्लिक करेंगे चलिए, एक sketch बनाते हैं हम लोग रिवाल्व होना थो पर्टिक्रुलिक हम को एक्सिस्टी इसक आलॉंग बें रिवाल्व करेंगा तो इसे के आलॉंग मेरा रिवाल्व करेंगा figure ठीक है चलिए हम okay करते हैं तो अभी देखिए मेरा एक pop-up खुल गया क्योंकि हम actually यह मेरा open loop हा मेरा sketch इसलिए हम मेरा surface generate होगा वह as a surface generate होगा ना की solid तो okay हम करते हैं देखिए मेरा surface generate हो गया तो देखिए suppose तो देखिए आपका half figure यह generate होगा है ठीक है हम 360 तरने दते हैं इसको तो as a surface मेरा यह generate हुआ figure यहाँ पर हम okay करते हैं तो यह complete मेरा figure होगा है आप suppose as a solid हमको generate करना होता तो देखिए क्या करते हैं इसमें edit में जाते हैं करते हैं इसकेज को फिर साम edit करते हैं इसकेज वियू करते हैं और इसको हम ऐसे solid convert कर लेते हैं ठीक है दोस्तों अब यह मेरा देखिए ए close loop highlight भी हो गया मेरा अब इसको हम okay करते हैं देखिए complete मेरा solid section हो गया आपका पुरा दिख रहा है यह पुरा complete solid section हो आपका ठीक है दोस्तों अब अगर इसको थिक्निस प्रोवाइट नहीं भी करेंगे चलेंगे कि मेरा complete solid ही हुआ है इसलिए thickness का यहां पर जोरत नहीं है यहां पर हम बस इसको okay कर देंगे तो देखिए यह revolve features का tool है ultimately किसी भी object को एक particular axis के along move करने में यह मेरा tool जो है useful होगा आपका ठीक है दोस्तों चलिए आज का मेरा इतना ही session रहेगा अब इसको हम swap करते हैं और नए session में मिलते धन्यवाद तर्मस्कार तुमस्कार